Good evening friends, my name is Raj और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Raj Technical Analysis. आज का डेट है 17 मई 2021। आज हम लोग जिन शेयर्स पे मंथली प्रीव्यू करने वाले हैं वो है canarabank, astral limited और kotak Mahindra. बट वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको रेगुलर अपडेट मिलता रहे। और कोई भी कंपनी के ऊपर अगर आप वीडियो बनवाना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरे कमेंट बॉक्स पर ज़रूर लिखिए ताकि मैं उस पर जल्द से जल्द रिसर्च करके वीडियो बना सकूँ। और मेरी वीडियो पूरा देखा कीजिए, पूरा वीडियो देखेंगे तो आपको कहीं ना कहीं टिप्स मिलेगा जो आपको शेयर एनालिसिस करने में बहुत मदद करने वाला है। मेरे चैनल की यूएसपी ये है कि मैं आपको डेट के साथ वीडियो बनाता हूँ और आपको सही सपोर्ट और रेजिस्टेंस बताने की कोशिश करता हूँ। मेरे चैनल की दूसरी बड़ी यूएसपी ये है कि मैं आपको हर संडे, सैटरडे या फिर मंडे को मंथली प्रीव्यू बनाता हूँ, यानी कि पिछले महीने मैंने जो भी शेयर के ऊपर वीडियो बनाया उसके इस महीने आपको फिर से प्रीव्यू बनाकर सपोर्ट और रेजिस्टेंस से अपडेट कराता हूँ। आप मेरी प्लेलिस्ट में भी जाके देख सकते हैं, वहाँ पर भी मैंने कैटेगरी वाइज क्लासिफिकेशन किया है और जो भी शेयर के ऊपर मैं वीडियो बनाता हूँ उसकी मैपिंग एज पर कैटेगरी कर देता हूँ। अब बात करते हैं आज हम लोग जिन शेयर्स के ऊपर बात करने वाले हैं उनके नाम है canarabank, astral limited और kotak महिंद्रा। आप canarabank कंपनी क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, ये सारा इन्फॉर्मेशन आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे ज़रूर देख सकते हैं। canarabank का मैंने लास्ट वीडियो बनाया था 13 अप्रैल 2021, तब इसकी क्लोजिंग थी 137.35। तब मैंने आपको इसका सपोर्ट दिया था 113 का, सपोर्ट 2 था 123, सपोर्ट 3 था 137, रेजिस्टेंस 1 भी था 137, रेजिस्टेंस 2 था 147 और रेजिस्टेंस 3 था 157। अगर आप आज के डेट पे 17 मई 2021 पे देखेंगे canarabank आपको मिल रहा है 153.50। इसका आज के डेट पे एज पर चार्ट इसका जो सपोर्ट है 125, सपोर्ट 2 है 137, सपोर्ट 3 है 147, रेजिस्टेंस 1 है 157, रेजिस्टेंस 2 है 167, रेजिस्टेंस 3 मैं ब्लैंक छोड़ रहा हूँ क्योंकि मैं नाम के लिए वहाँ पे फिगर नहीं लिखता हूँ। अगर आप इसका महीने का हाई देखेंगे तो ये है 156.50 और इसका लोएस्ट है 124.30। अगर आप इसका लो, लोएस्ट देखेंगे तो ये आपको मिल रहा है ऑलमोस्ट सपोर्ट 2 के पास और इसका हाईएस्ट अगर आप देखेंगे रेजिस्टेंस 3 ऑलमोस्ट टच करने वाला था। तो अगर आपने इसको सपोर्ट 2 पे बाई किया रहता और रेजिस्टेंस 3 के ऑलमोस्ट वहाँ पे सेल करने की कोशिश करते तो डेफिनेटली आप सोचिए कि आपको कितना प्रॉफिट होता। आप खुद इससे पहले भी देख लीजिए canarabank का 52 वीक हाई कितना है, वो ऑलमोस्ट रेजिस्टेंस 3 से बैक हुआ था, कहाँ तक आया, सपोर्ट 2 तक आया। ओके, तो आपको ये चीज़ का ख्याल रखना है। आप जनरली लोग इसके लिए फंसते हैं क्योंकि वो रेजिस्टेंस पे बाई करते हैं, जबकि आपको रेजिस्टेंस पे सेल करना है और सपोर्ट पे जब आए तो उसको बाई करना है। आप अगर ये स्ट्रेटजी यूज़ करेंगे, इंप्लीमेंट करेंगे और रेगुलर बेसिस पे अपडेट करते रहेंगे, यानी कि रेगुलर बेसिस पे ऐसे ही बाई करते रहेंगे, तो आप देखेंगे कि आपको 80% प्रॉफिट होता है या नहीं होता है। क्योंकि मैंने आपको हमेशा बोला है कि आप 80% ऑफ जो शेयर हैं वो सपोर्ट और रेजिस्टेंस के बीच में घूमते हैं। सिर्फ 10%, 5 से 10% ऐसे शेयर है जो रेजिस्टेंस तोड़ के ऊपर जाएगा या फिर सपोर्ट तोड़ के नीचे आएगा। अब बात करते हैं हमारे दूसरे शेयर के बारे में जो है astral limited. जो astral ltd कंपनी क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, ये सारा इन्फॉर्मेशन आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे देख सकते हैं। astral ltd का मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था 14 अप्रैल 2021, तब इसकी क्लोजिंग थी 1440.85। तब मैंने आपको इसका सपोर्ट दिया था 1200, सपोर्ट टू था 1300, सपोर्ट थ्री था 1400, रेजिस्टेंस वन था 1500, रेजिस्टेंस टू था 1600 और रेजिस्टेंस थ्री था इसका 1700। अगर आप एस्ट्रल लिमिटेड को आज के डेट पे देखेंगे 17 मई 2021 इसकी जो क्लोजिंग है 1764.50 है। आपके अभी का इसका जो सपोर्ट है ये है 1400, सपोर्ट टू है 1500, सपोर्ट थ्री है 1600, रेजिस्टेंस वन 1700, रेजिस्टेंस टू 1800 और रेजिस्टेंस थ्री है आपका 1900। आप इस महीने का हाईएस्ट देखिए 1778 रजिस्टर और लोएस्ट है इसका 1446। अगर आपने मेरा पिछला वीडियो अच्छे से देखा रहता, वहाँ पे मैंने इंडिकेशन दिया था कि ये ऊपर की तरफ जाएगा। इसके लिए मैं बोलता हूँ वीडियो पूरा देखा कीजिए, कहीं ना कहीं आपको इंडिकेशन मिलेगा। अगर आप उसे समझ पाएंगे तो डेफिनेटली आप उसे प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, आपको रेगुलर प्रॉफिट मिलता रहेगा। लेकिन मैं अपने चैनल के थ्रू किसी को भी बाई या सेल का रिकमेंडेशन नहीं देता, बट डेफिनेटली सपोर्ट पे बाई करो, रेजिस्टेंस पे सेल करो और सपोर्ट पे आने तक का वेट करो, ये ज़रूर बोलता हूँ। अब बात करते हैं तीसरे शेयर के बारे में। तीसरा शेयर है कोटक महिंद्रा। कोटक महिंद्रा कंपनी क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, क्या 52 वीक लो है, 52 वीक हाई है, ये सारे इन्फॉर्मेशन आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे देख सकते हैं। कोटक महिंद्रा का मैंने वीडियो बनाया था 15 अप्रैल 2021, तब इसकी क्लोजिंग थी 1773.25। आपको इसका तभी पे मैंने आपको सपोर्ट दिया था 1500, सपोर्ट टू था 1600, सपोर्ट थ्री था 1700, रेजिस्टेंस वन 1800, रेजिस्टेंस टू 1900, रेजिस्टेंस थ्री 2000 रुपीज़। अभी कोटक महिंद्रा आज के डेट पे 17 मई 2021 ये ऑलमोस्ट वही प्राइस पे है 1774.15। आज इसका सपोर्ट देखेंगे 1500, सपोर्ट टू है 1600, सपोर्ट थ्री है 1700, यानी कि जो पिछले बार का सपोर्ट रेजिस्टेंस है वही है। रेजिस्टेंस वन 1800, रेजिस्टेंस टू 1900, रेजिस्टेंस थ्री आपका 2000। हाईएस्ट अगर आप इसका देखेंगे तो ये है 1845.45 और लोएस्ट है आप इसको 1669.20 पे देख रहे हैं। तो जो मैं आपको हमेशा बोलता हूँ कि अगर आप सपोर्ट पे बाई करोगे, यानी कि 1700 से 1800, लाइव सेशन में मैंने कितनी बार बोला है 1700 से 1800 इसका मेन सपोर्ट और रेजिस्टेंस है। और आप खुद देखिए पिछले एक महीने में 1700 से 1800 ये कोटक महिंद्रा कितनी बार अप एंड डाउन हुआ है। इसके लिए मैं आपको बोलता हूँ सपोर्ट और रेजिस्टेंस अगर आप इंप्लीमेंट करना सीख जाएंगे, आप लिख के ले लो, आपको हमेशा प्रॉफिट होगा। प्रॉफिट होने से आपको कोई नहीं रोक सकता क्योंकि आप एक डिसिप्लिन फॉलो कर रहे हैं। अगर आप रेजिस्टेंस पे बाई करेंगे तो डेफिनेटली आपको वेट करना पड़ेगा या तो फिर लॉस में बेचना पड़ेगा। बट अगर आप सपोर्ट पे बाई करते हैं तो 80% प्रॉफिट का चांस है। जैसे मैं आपको बोलता हूँ 5 से 10% सपोर्ट से नीचे भी गया, स्टॉप लॉस यूज़ किया, तब भी आप बच सकते हैं। बट अगर आप रेजिस्टेंस पे बाई करेंगे, लिख के ले लो कि आपको लॉस होगा या तो फिर वेट आपको लंबा करना पड़ेगा, क्योंकि मैंने हमेशा बोला है कोई भी कंपनी गलत नहीं होती है, कंपनी आपको प्रॉफिट देती ही है। बट डेफिनेटली जैसे मैं आपको हमेशा बोलता हूँ, कोई 5% पे प्रॉफिट बुक करता है, कोई 10% में करता है, बट लोग करते ज़रूर हैं। तो ये चीज़ आपको ख्याल रखना है। अगर आप इन्वेस्टर हैं तो डेफिनेटली आप कोई भी प्राइस पे लीजिए, 5 साल 10 साल 15 साल भूल जाइए, फिर देखिए आपको रिटर्न मिलता है या नहीं। बट अगर आप ट्रेडर हैं तो आपको ये चीज़ का ध्यान बहुत अच्छे से रखना पड़ेगा।
उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे। अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। जैसे मैं आपको सपोर्ट करता हूँ, सही सपोर्ट और रजिस्टेंस देकर, उस तरह आप भी मुझे सपोर्ट कीजिए। मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए, आगे फॉरवर्ड कीजिए आपके फैमिली फ्रेंड्स पे, ताकि जो लोग भी शेयर मार्केट पे इन्वेस्टिंग कर रहे हैं, ट्रेडिंग कर रहे हैं, उन तक ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन पहुँच सके। और ये मेरी ईमेल आईडी है Raj market analysis at the rate Gmail dot com. आपको कोई भी डाउट है आप मेरे ईमेल आईडी पे भी पूछ सकते हैं या तो फिर मेरे कमेंट बॉक्स पे भी पूछ सकते हैं। Thank you so much, have a nice day.